नमस्कार, exam happy by Jharkhand channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों जुड़ चुका हूं मैं यहां पर JHARKHAND में होने वाली JTET परीक्षा की तैयारी को लेकर के। तो आपको हम बताते चले, JHARKHAND में जो JHARKHAND शिक्षक पात्रता परीक्षा होने जा रही है, तो विज्ञापन निकलते के साथ ही आपको बाजार में बहुत सारे बाजारू किताब मिलेंगी और आप वहीं से लेकर के तैयारी करने लगते हैं, जिससे यहाँ पर बहुत कम प्रश्न आपको भिड़ते हैं और बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बाद भी आप यहाँ पर सफलता नहीं प्राप्त कर पाते हैं। तो यदि आप JHARKHAND में होने वाले शिक्षक पात्रता परीक्षा में पास करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर JHARKHAND में सरकारी स्कूलों में मिलने वाले JSERT text book पर आधारित सारे प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। और अभी JHARKHAND में जितना भी JSSC exam ले रही है या जैक एग्जाम ले रही है वह पाठ्यपुस्तक पर आधारित होता है। तो पाठ्यपुस्तक पर आधारित सारे प्रश्नों का नोट्स, पीडीएफ और यहाँ से जुड़ करके यदि आप तैयारी करते हैं तो 101% JHARKHAND में JHARKHAND शिक्षक पात्रता परीक्षा में आप पास कर सकते हैं और यहाँ से सारे नोट्स को लेकर के पढ़ लेंगे, क्योंकि JSERT के टेक्स्ट बुक पर आधारित सारे प्रश्न सभी सब्जेक्ट का बना हुआ है और साथ में यहाँ पर जो है आपको उसका ट्रिकी भी नोट्स दिया जा रहा है। तो यदि आप JHARKHAND में JHARKHAND शिक्षक पात्रता परीक्षा या JHARKHAND सहायक आचार्य परीक्षा किसी की भी तैयारी करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर जुड़े हुए JSERT text book के माध्यम से सारी तैयारी कर सकते हैं, सारे नोट्स ले सकते हैं, वो भी सिर्फ और सिर्फ एक पेपर की तैयारी एक हज़ार रुपये में और दोनों पेपर की तैयारी पंद्रह सौ रुपये में लाइफ टाइम के लिए करवाई जा रही है। तो class शुरू हो गए हैं, आप सभी जुड़ करके अभी से ही तैयारी कर देंगे और यह एक बार की परीक्षा के लिए लाइफ टाइम आपकी फ़ी होगी, दोबारा आपसे फ़ी नहीं ली जाएगी। तो आपको जैसे ही वीडियो मिलता है, आप हमारा मोबाइल नंबर यहाँ पर देख रहे हैं, इस मोबाइल नंबर से संपर्क कर लेंगे और तैयारी के लिए जुड़ जाएंगे। तो चलिए चलते हैं महत्वपूर्ण प्रश्नों की ओर।
नोट्स है उसको एक बार जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मुख्य रूप से जो बातें कही जा रही है, पृथ्वी पर स्थल रूपों का निर्माण दो प्रकार की प्रक्रियाओं के कारण होता है, एक आंतरिक का प्रक्रिया और एक बाह्य प्रक्रिया, ठीक है। तो ये भी प्रश्न जैसे पूछ दिया जा सकता है कि पृथ्वी पर स्थल रूपों का निर्माण जो है किन प्रक्रियाओं के कारण होता है या कितनी प्रक्रियाओं के कारण होता है। तो ये दो प्रकार के प्रक्रियाओं के कारण होता है, जिसको हम लोगों को आंतरिक कारण मानते हैं और एक बाह्य कारण मानते हैं, ठीक है। आंतरिक कारण में क्या क्या आता है देखिएगा। आंतरिक बलों की उत्पत्ति पृथ्वी की सतह के नीचे से होती है। आंतरिक प्रक्रिया में ज्वालामुखी एवं भूकंप प्रमुख माना जाता है। तो ये प्रश्न देखिए बनता है कि पृथ्वी की आंतरिक प्रक्रिया में किसको प्रमुख रूप से माना जाता है। तो पृथ्वी की आंतरिक प्रक्रिया में अंदर से जो होने वाली प्रक्रिया, पृथ्वी के अंदर से जो हलचल होती है उस प्रक्रिया को माना जाता है, जिसमें ज्वालामुखी और भूकंप का नाम महत्वपूर्ण होता है। अब देखिए बाह्य प्रक्रिया में क्या होता है। बाह्य प्रक्रिया में होता है यह पृथ्वी की सतह के ऊपर होता है। यह कार्य तीन चरणों में पूरा होता है। एक को कहते हैं अपरदन, परिवहन और निक्षेपण। तो देखिए यही चीज पूछा जाता है कि अपरदन क्या है, परिवहन क्या है और निक्षेपण क्या है, ठीक है। तो ये अपरदन, परिवहन और निक्षेपण से प्रश्न कभी-कभी आते हैं, इसको आप यहाँ पर देख लीजिए कि अपरदन क्या है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जैसे अपरदन जो है पृथ्वी पर चट्टानों की ऊपरी परत का टूटना और टूटना और घिसना जो है वो क्या कहलाता है? अपरदन कहलाता है। जैसे पृथ्वी की चट्टानें जो होती है उसकी ऊपरी परत जो होती है वो क्या होती है? टूट टूट कर घिसती है या बहती है या अलग अलग हो जाती है। वो सारी चीज़ें जो हट जाती है एक स्थान से दूसरे स्थान, वो आपको अपरदन के अंतर्गत आता है। तो यही देखिए पूछा गया है कि पृथ्वी पर चट्टानों की ऊपरी परत को टूटना या घिसकना क्या कहलाता है। तो ये वहाँ पर चार ऑप्शन दे देते हैं, अपरदन, परिवहन, निक्षेपण या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? अपरदन हो जाएगा। अगला प्रश्न होता है परिवहन आता है। तो परिवहन का देखिए क्या परिभाषा है, परिवहन क्या है? अपरदन की क्रिया में उत्पन्न पदार्थ चट्टानों के टुकड़े, कण, मिट्टी को एक जगह से दूसरे जगह तक ले जाना जो है वो परिवहन कहलाता है, ठीक है। तो परिवहन मतलब यहाँ पर आप दिमाग में रखिएगा कि ये भी परिवहन का साधन है और वैसे साधन जिसमें अपरदन की क्रिया के फलस्वरूप जो चट्टाने के टुकड़े, कण, मिट्टी जो होते हैं वो एक जगह से दूसरे जगह तक चले जाते हैं, एक जगह से दूसरे जगह तक ले जाना का प्रक्रम जो है वही क्या कहलाता है? परिवहन कहलाता है, ठीक है। अब देखिएगा परिवहन, निक्षेपण। परिवहन की क्रिया के फलस्वरूप उपयुक्त सभी पदार्थों को एक जगह पर जमा कर देना निक्षेपण कहलाता है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले क्या हुआ? अपरदन हो गया। अपरदन के बाद क्या हो गया? परिवहन हो गया। और परिवहन के बाद क्या होता है? उसका लास्ट विकल्प निक्षेपण होता है। तो अपरदन में चट्टानें टूटती फूटती सड़ती गलती है, पृथ्वी के सतह पर आती है, ठीक है। अब उसके बाद क्या होता है? जब हवा या पानी आती है तो ये जो मिट्टी या धूल कण जो टूटे हुए हैं वो एक स्थान से दूसरे स्थान तक चले जाते हैं, जिसको हम लोग एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने की प्रक्रिया को परिवहन कहते हैं। और यही परिवहन जो जाते जाते कहीं न कहीं जाकर के एक नियत स्थान पर जमा हो जाता है। क्या हो जाता है? कहीं न कहीं पर जमा हो जाता है, जिसको हम लोग निक्षेपण कहते हैं। तो यही तीन मुख्य प्रक्रिया है जो बाह्य परत पर बनती है। देखिए पृथ्वी के प्रमुख स्थल रूप में यहाँ पर आपका जो है पृथ्वी के स्थल रूप को तीन मुख्य भागों में विभाजित किया गया है। प्रश्न आते हैं कि पृथ्वी के स्थल रूप को मुख्यतः कितने भागों में विभाजित किया गया है? तो पृथ्वी के स्थल रूप को मुख्यतः तीन भागों में विभाजित किया गया है, जिसमें पहला भाग है पर्वत, दूसरा भाग है पठार और तीसरा भाग है मैदान। तो पर्वत, पठार और मैदान से एक प्रश्न आपका लगभग आ जाता है, तो आप सभी इसको जरूर देखिएगा वीडियो के अंत तक। पृथ्वी की सतह की प्राकृतिक ऊंचाई होती है, पर्वत क्या होती है? पृथ्वी की सतह से प्राकृतिक ऊंचाई जो ऊपर तक उठी होती है पर्वत होती है, जिसका समुद्र तल से 900 मीटर या उससे अधिक ऊंचाई वाले भाग को पर्वत कहते हैं। समुद्र तल से कितना? 900 मीटर या उससे अधिक ऊंचाई वाले भाग को पर्वत कहते हैं।
पर्वत पूरे स्थलीय क्षेत्र का एक बट्टे चार या एक चौथाई है। पर्वत जो है पूरे स्थलीय क्षेत्र का कितना है? एक चौथाई भाग पर फैला हुआ है। हिम नदी भारत की सबसे लंबी हिम नदी है। यह हिमालय पर्वत में लद्दाख में स्थित है। इसकी लंबाई बहत्तर किलोमीटर है। ठीक है, सियाचिन हिम नदी भारत की सबसे लंबी हिम नदी है। पूछा जाता है कि भारत की सबसे लंबी हिम नदी कौन है? तो यह सियाचिन ग्लेशियर जो है यह भारत की सबसे लंबी हिम नदी है। हिमालय पर्वत में लद्दाख में स्थित है। हिमालय पर्वत कहाँ स्थित है? लद्दाख में स्थित है। इसकी लंबाई बहत्तर किलोमीटर है। देखिए पर्वत के प्रकार, यहाँ से भी एक प्रश्न पूछे जाता है आपके एग्जाम में। पर्वत चार प्रकार का होता है। एक होता है वलित पर्वत, एक होता है भंस्त्रोत पर्वत, एक होता है ज्वालामुखी पर्वत और होता है अवशिष्ट पर्वत। ये चारों पर्वत को आप लोग जरूर देख लीजिएगा। यहाँ से एक प्रश्न आपका निकल के एग्जाम में आ रहा है और जेएसएससी हो या जैक हो, बराबर एक प्रश्न यहाँ से पूछ रहा है। फिर भी लोगों का क्या होता है कि गलत चले जा रहे हैं और ये सब भी मिल नहीं रहे हैं आपको प्रैक्टिस सेट में। ठीक है, तो देखिए वलित पर्वत फोल्ड माउंटेन ये क्या है? पृथ्वी की आंतरिक शक्तियों के द्वारा जब चट्टानों में मोड़ या बेलन पड़ जाता है तो उन्हें मोड़दार या वलित पर्वत कहा जाता है। विश्व में सर्वाधिक ऊंचा पर्वत बलित पर्वत है। विश्व में सबसे ऊंचा पर्वत जो है वो कौन है? बलित पर्वत है। ये प्रश्न पूछा भी गया था कि विश्व में सर्वाधिक ऊंचा पर्वत कौन है, वहां पर ऑप्शन के रूप में आपको दिया हुआ है बलित पर्वत है, भ्रंशोत पर्वत है, अप्रदन पर्वत है, ये लिखा हुआ रहता है, तो ये बलित पर्वत है। एशिया में हिमालय पर्वत वलित पर्वत है। ठीक है, याद रखिएगा कि हिमालय किस प्रकार का पर्वत है, ये भी प्रश्न पूछा गया है। तो हिमालय जो है वलित पर्वत है। यूरोप में आल्प्स, ये भी वलित पर्वत है। उत्तरी अमेरिका का रॉकी पर्वत, ये भी वलित पर्वत है। दक्षिणी अमेरिका का एंडीज पर्वत, ये भी वलित पर्वत है। और हिमालय विश्व का सबसे ऊंचा नवीन मोड़दार पर्वत है। ठीक है, विश्व का सबसे ऊंचा नवीन मोड़दार पर्वत हिमालय है। यह प्रश्न पूछा जाता है। देखिए विश्व का सर्वाधिक ऊंचा पर्वत कौन है? बलित पर्वत, भंस्त्रोत पर्वत, ज्वालामुखी पर्वत या अवशिष्ट पर्वत, जेएसएससी में आया हुआ था। ठीक है, तो विश्व का सर्वाधिक ऊंचा पर्वत कौन है? अभी आपको बताया गया था बलित पर्वत है। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर है अगला, हिमालय किस प्रकार का पर्वत है? प्रश्न आए हुए हैं, हिमालय किस प्रकार का पर्वत है? वलित पर्वत, भंस्त्रोत पर्वत, ज्वालामुखी पर्वत या अवशिष्ट पर्वत। तो हिमालय जो है आपका वो कौन सा पर्वत है? वलित पर्वत के अंतर्गत आता है। हिमालय पर्वत किस महाद्वीप द्वीप में स्थित है? एशिया, अफ्रीका, यूरोप या दक्षिणी अमेरिका। ठीक है, तो हिमालय पर्वत जो है वो किस महाद्वीप में स्थित है? एशिया महाद्वीप में स्थित है। आल्प्स किस प्रकार का पर्वत है? वलित पर्वत, भंस्त्रोत पर्वत, ज्वालामुखी पर्वत या अवशिष्ट पर्वत। ठीक है, तो देखिए आल्प्स जो है वो भी आपका यहाँ पर वलित पर्वत के अंतर्गत आता है।
नेक्स्ट प्रश्न हो जाएगा, आल्प्स पर्वत किस महाद्वीप में स्थित है? आल्प्स पर्वत किस महाद्वीप में स्थित है? एशिया, अफ्रीका, यूरोप या दक्षिणी अमेरिका? तो आल्प्स पर्वत जो है वो कहाँ है? तो यूरोप का आल्प्स पर्वत है और यह कैसा है? वलित पर्वत होता है। रॉकी पर्वत किस प्रकार का पर्वत है? सारे पर्वत से प्रश्न आए हुए हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप जरूर देख लीजिएगा। रॉकी पर्वत किस प्रकार का पर्वत है? एशिया, यूरोप, उत्तरी अमेरिका या दक्षिणी अमेरिका? ठीक है, देखिए यहाँ पर प्रश्न, प्रश्न जो है यहाँ पर दूसरा होना चाहिए था कि रॉकी पर्वत जो है किस महाद्वीप में स्थित है? रॉकी पर्वत जो है किस महाद्वीप में स्थित है? एशिया, यूरोप, उत्तरी अमेरिका या दक्षिणी अमेरिका? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उत्तरी अमेरिका। और किस प्रकार का पर्वत है? तो इसमें आंसर हो जाएगा वलित पर्वत। ठीक है, जो कि यहाँ पर ऑप्शन नहीं दिया गया है। अगला है, एंडीज पर्वत जो है किस प्रकार का पर्वत है का उदाहरण है? वलित पर्वत, भंस्त्रोत पर्वत, ज्वालामुखी पर्वत या अवशिष्ट पर्वत। एंडीज पर्वत जो है वो किस प्रकार के पर्वत का उदाहरण है? तो एंडीज पर्वत जो है वो आपका वलित पर्वत का उदाहरण है। एंडीज पर्वत किस महाद्वीप में स्थित है? एशिया, यूरोप, उत्तरी अमेरिका या दक्षिणी अमेरिका? तो एंडीज पर्वत जो है वो आपका दक्षिणी अमेरिका में स्थित है। तो देखिए यहाँ पर बलित पर्वत से जो प्रश्न बने थे वो आपको दे दिया गया। अब चलिए चलते हैं भंस्त्रोत पर्वत को हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं कि उससे क्या-क्या पूछा गया है। देखिए इसके बारे में कहा जाता है कि जब धरातल का एक बहुत बड़ा हिस्सा पृथ्वी के कारण टूटकर ऊपर विस्थापित हो जाता है तो इससे भंस्त्रोत पर्वत का निर्माण होता है। ठीक है, इसके बारे में क्या कहा जाता है कि जब धरातल का एक बहुत बड़ा हिस्सा पृथ्वी के कारण टूटकर ऊपरे विस्थापित हो जाता है तो यह भंस्त्रोत पर्वत का निर्माण होता है। इसमें कौन-कौन आते हैं? तो देखिए सतपुड़ा पर्वत मध्य प्रदेश में स्थित है, यह भंस्त्रोत पर्वत का उदाहरण है। और झारखंड राज्य से प्रवाहित होने वाले दामोदर नदी भी भंस्त्रोत घाटी का उदाहरण है। ठीक है, तो सतपुड़ा पर्वत याद रखिएगा, यह सतपुड़ा पर्वत बहुत बार पूछा जा रहा है, यह भंस्त्रोत पर्वत का उदाहरण है। और झारखंड राज्य से प्रवाहित होने वाली दामोदर नदी यह भी भ्रंश नदी का उदाहरण है। नेक्स्ट है, सतपुड़ा पर्वत किस प्रकार का पर्वत है? सतपुड़ा पर्वत जो है वो किस प्रकार का पर्वत है? बलित पर्वत, भंस्त्रोत पर्वत, ज्वालामुखी पर्वत या अवशिष्ट पर्वत। ठीक है, तो सतपुड़ा पर्वत जो है ये किसका उदाहरण है? भंस्त्रोत पर्वत का उदाहरण है। सतपुड़ा पर्वत किस राज्य में स्थित है? सतपुड़ा पर्वत जो है किस राज्य में स्थित है? यह भी प्रश्न चार से पांच पर अभी तक पूछे गए हैं। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार या झारखंड। तो सतपुड़ा पर्वत जो है वो मध्य प्रदेश में स्थित है।
चलिए ज्वालामुखी पर्वत को देखते हैं, यहाँ से प्रश्न बनते हैं आपके। तो ज्वालामुखी पर्वत में है, ज्वालामुखी पर्वत का निर्माण ज्वालामुखी क्रियाओं के कारण होता है। यह पर्वत शंकु के आकार के होते हैं। यह पर्वत किस आकार के होते हैं? शंकु के आकार के होते हैं। अफ्रीका महाद्वीप का किलिमंजारो, जापान का फ्यूजियामा, इटली का विसुवियस, ये सभी जो है आपको यहाँ पर इसी पर्वत का उदाहरण है, ज्वालामुखी पर्वत का उदाहरण है। अफ्रीका महाद्वीप का किलिमंजारो ज्वालामुखी पर्वत का उदाहरण है, जापान का फ्यूजियामा ज्वालामुखी पर्वत का उदाहरण है, इटली का विसुवियस ज्वालामुखी पर्वत का उदाहरण है। ठीक है, किलिमंजारो पर्वत, फ्यूजियामा पर्वत, विसुवियस पर्वत, यह किस प्रकार का उदाहरण है, प्रश्न आया हुआ है। तो ये सभी किसका उदाहरण है? तो ये ज्वालामुखी पर्वत का उदाहरण है। अगला प्रश्न यहाँ पर देखिए, अवशिष्ट पर्वत से आता है। पवन बहते हुए जल की क्रिया के फलस्वरूप पर्वतों का काट छाट होते रहता है। लाखों क्रिया के फलस्वरूप इन पर्वतों की ऊंचाई बहुत कम होती जाती है, इन्हें ही अवशिष्ट पर्वत कहा जाता है। भारत की अरावली पर्वत श्रृंखला इसका अच्छा उदाहरण है और ये सबसे एमबीबीआई प्रश्न है कि अरावली पर्वत श्रृंखला जो है वो किस प्रकार की पर्वत श्रृंखला है। ठीक है, तो ये प्रश्न को याद रखिएगा, अरावली पर्वत श्रृंखला जो है वो सबसे अच्छा इसका उदाहरण माना जाता है, अवशिष्ट पर्वत का उदाहरण माना जाता है। अरावली पर्वत विश्व का सबसे प्राचीनतम पर्वत है जो अवशिष्ट पर्वत का रूप ग्रहण कर चुकी है। याद रखिएगा, अरावली पर्वत विश्व का सबसे प्राचीनतम या पुरानी पर्वत है। पूछा जाता है प्रश्न, विश्व का सबसे प्राचीनतम पर्वत या पुराना पर्वत कौन है, तो वहां पर आता है अरावली का नाम आता है। अरावली जो है किस प्रकार का पर्वत है, तो ये आपका जो है यहाँ पर अवशिष्ट पर्वत का रूप ग्रहण कर चुकी है। ये प्रश्न अरावली से एक आपके पूछे जाते हैं, आप सभी जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि ये सिर्फ जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक में ही मिलने वाले हैं, इधर प्रैक्टिस वर्कशीट में तो ये सब नहीं मिलेंगे। ठीक है, अरावली पर्वत किस प्रकार के पर्वत का उदाहरण है? बलय पर्वत, भंस्त्रोत पर्वत, ज्वालामुखी पर्वत या अवशिष्ट पर्वत। ठीक है, तो अरावली पर्वत किस प्रकार के पर्वत का निर्माण है, तो ये यहाँ पर अवशिष्ट पर्वत है, बहुत बार आया हुआ है। विश्व का सबसे प्राचीनतम पर्वत कौन है, ये प्रश्न 10 से 11 बार आपके पूछ दिए गए हैं जेएसएससी में, और जैक में एक बार भी आया हुआ प्रश्न है आपका जेटेट का।
तो यदि आप जेटेट में अपना परचम लाना चाहते हैं, जेटेट परीक्षा में एक सौ एक प्रतिशत सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो आप यहाँ से जुड़े। यहाँ पर आपको जेसीईआरटी पर आधारित सारे पाठ्यक्रम पर आधारित सारे महत्वपूर्ण प्रश्न विभिन्न राज्यों में जो शिक्षक पात्रता परीक्षा में अब तक प्रश्न पूछे गए हैं, सारी तैयारी आपको यहाँ पर करवाई जा रही है और सभी प्रश्न आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे।
तो विश्व का सबसे प्राचीनतम पर्वत कौन है? हिमालय पर्वत, अरावली पर्वत, रॉकी पर्वत या एंडीज पर्वत। ठीक है, तो अरावली पर्वत जो है वो विश्व की सबसे प्राचीनतम या पुराने पर्वत है, यहाँ पर उसका आंसर हो जाएगा अरावली।
सारे राज्यों का हल प्रश्न पत्र आपको दिया जाएगा।
चलिए और देख लेते हैं हम लोग यहाँ पर पठार के अंतर्गत क्या क्या आता है।
तो आप अभी वीडियो देखने के बाद कॉल करें और यहाँ से जरूर सदस्यता ग्रहण कर लें और जरूर ज्वाइन कर लें, जो आपकी लाइफ टाइम वैलिडिटी दी गई है, जो पहले बताया गया है।
तो देखिए, पठार धरातल का वह विशिष्ट स्थल रूप है जिसकी ऊंचाई 300 से 500 मीटर की होती है। तो पठार की ऊंचाई कितनी होती है?
वीडियो के अंत तक जुड़े रहें, इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।
300 से 500 मीटर होती है। तिब्बत के पठार की ऊंचाई 4500 मीटर है। यह विश्व का सबसे ऊंचा पठार है। प्रश्न आया हुआ है कि विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन है, तो यह तिब्बत का पठार है जो सबसे ऊंचा पठार है और इसकी ऊंचाई 4500 मीटर है। ठीक है, तो विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन है? तिब्बत का पठार है और इसकी ऊंचाई कितनी है? 4500 मीटर है।
तिब्बत का पठार अंतर पर्वतीय पठार है। रांची का पठार, दक्कन का पठार महाद्वीपीय पठार का उदाहरण है। कर्नाटक में सरस्वती नदी पर स्थित जोग जलप्रपात भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। पूछा जाता है कि सब भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन है, तो यहाँ पर कर्नाटक में सरस्वती नदी पर स्थित जोग जलप्रपात भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। जोग जलप्रपात भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। लावा पठारों लावा पठारों में काली मिट्टी पाई जाती है जो बहुत उपजाऊ होती है। लावा पठारों में काली मिट्टी पाई जाती है। काली मिट्टी कहाँ पाई जाती है? तो लावा पठारों में पाई जाती है जो बहुत सबसे अधिक उपजाऊ होती है। महाराष्ट्र में इस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। तो काली मिट्टी सबसे अधिक कहाँ पाई जाती है? यह महाराष्ट्र में पाई जाती है काली मिट्टी। तो सबसे ज़्यादा काली मिट्टी महाराष्ट्र राज्य में पाई जाती है। काली मिट्टी कपास उत्पादन के लिए प्रसिद्ध माना जाता है। काली मिट्टी किसके उत्पादन में प्रसिद्ध माना जाता है? कपास उत्पादन के लिए प्रसिद्ध माना जाता है। और यह 10 से 11 बार अब तक प्रश्न पूछा गया है। काली मिट्टी से एक प्रश्न आपका आता है, आप देख लीजिएगा इसको। मेक्सिको सिटी, बोगोटा, रांची पठारों पर बसा हुआ नगर है। तो ये जो है आपको काली मिट्टी से एक प्रश्न आपके आएंगे, आप सभी यहाँ से देख लीजिएगा। चलिए देखिए प्रश्न है, विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन है? छोटा नागपुर का पठार, लावा का पठार, तिब्बत का पठार या कोई नहीं? तो विश्व का सबसे ऊंचा पठार जो है वो आपका तिब्बत का पठार है। राइट आंसर इसका सी होगा। और यहाँ पर नेक्स्ट प्रश्न है, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन है? बूढ़ा घाघ जलप्रपात, दसम जलप्रपात, नागफेनी जलप्रपात या जोग जलप्रपात। ठीक है, तो भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात जो है शरावती नदी पर स्थित जोग जलप्रपात जो है यह भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात माना जाता है। जोग जलप्रपात किस राज्य में है? जोग जलप्रपात जो है किस राज्य में स्थित है? कर्नाटक, झारखंड, पश्चिम बंगाल या बिहार। ठीक है, तो जोग जलप्रपात जो है कर्नाटक में शरावती नदी के तट पर स्थित है। तो जोग जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? शरावती नदी, दामोदर नदी, गोमती नदी या कोसी नदी। तो जोग जलप्रपात जो है कर्नाटक में शरावती नदी के तट पर स्थित है। राइट आंसर इसका शरावती नदी हो जाएगा। ठीक है, अगला यहाँ पर है, काली मिट्टी किस राज्य में सबसे अधिक पाई जाती है? काली मिट्टी जो है किस राज्य में सबसे अधिक पाई जाती है आपको बताना है। ठीक है, काली मिट्टी किस राज्य में सबसे अधिक पाई जाती है? महाराष्ट्र में, गुजरात में, मध्य प्रदेश या बिहार में। तो काली मिट्टी सबसे अधिक जो होती है वो महाराष्ट्र राज्य में पाया जाता है। काली मिट्टी किसके उत्पादन में प्रसिद्ध है? जौ, कपास, धान या गेहूं। तो काली मिट्टी जो है कपास के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध माना।